प्रमेंद प्रधान जी का बयान आया कि बच्चों के भविश्ष के साथ मैं उत्ता भविश्ष नहीं बरबाद होने दूंगा इसलिए जब बीजेपी शहे राज सरकार में रहे या केंडर सरकार में रहे पेपर लीक होना ही है वो तै है और जन लोगों ने भविश के साथ खिलवार किया है लगवग पचास लाक जो बच्चे हैं उन लोगों के भविश के साथ इन लोगों ने खिलवार किया है और लगतार जो है हम लोग तो मांग करते रहें कि रद कर दिया जाए इस चीज़ों क क्योंकि साफ तोर पे जो है जहां भी बीजिपी शाषित राज्ये हैं चाहे बिहार हो गुजरात हो या हर्याना हो इन तीनों जगा जो है पेपर लीक हुआ है तो हम लोग ही नहीं बलकि पूरा इंडिया एलाइंस जो है इस मुद्दे पर एक साथ है और हम लोग चाहते हैं कि जो नीट का पेपर जो लीक हुआ है इसको रद किया जाए अविलम्प दिल्ली के सीम को बेल मिलेगी तैसे देखने स्कुर्माब तो कोट का अपना फैसला है इसको अपना इसके स्वागत है आजे आप देखिए राजिस में सरकार उनकी केंदर में सरकार उनकी जाच एजेंशियां उनकी हमी कहते हैं मुक्रमंतिजी़ को बुला ले मेरे साख को अरे चाहे पीए हो पीए सो कोई हो बुला करके पुष्टाच कर ले कोई अगर बात है लेकिन जो उप्पमुख मंत्री लोग जो सवाल उठा रहे हैं यो यू तो आज तक कहा नहीं है इस बात को ले करके इनको तो रिपोर्ट करता है नहीं इस तो बिना ज्ञान है इन लोगों को ज्ञान नहीं है जब महें में जब अरेस्टिक वहता तब से हम लोग आवाज जिस इंजीनर की बात कर रहे हैं इकीस में यही लोग अरबन डेवलपन में लाए थे जलसन सादन से थोरा ज्ञान प्राप्त कर लेना चाहिए इन लोगों को यह लोग जो किंग पिंग जो है पेपर लिग के उन लोगों से इशू को डाइवर्ट करना चाहते हैं जो आमित इशू को जो है डाइवर्ट नहीं करना चाहिए जो भी किंग पिंग है कल मनोज जाजी ने पर प्रेस कांफरेंस करके तस्वीर साजा कर दी है अगर कोई दोशी हो उसको बुला के पूछने में क्या दिकत है बुलाई गिरफतार करें हमको क्या दिकत है आम ही क्या देते है मुखमंती जी को बुला ले और जिसको यू रिपोर्ट करता है उसको कोई ग्यान तो है नहीं कोई बात पता चलता नहीं अधर तो एक बात सपस्ट है देख लीजे कि जो भी मामला है इस चीज को आज नहीं कल तो सब पता चली जाना है आई जो लोग मेरा नाम घसीतना चा पते हैं इससे कोई फायदा होने वाला नहीं है जिस इंजीनियर की बात करें वो बेनेफिशरी हो सकता है बेनेफिशरी हो सकता है लेकिन पेपर लिग का मास्टर माइंड तो आमेतानन्द है नितीश कुमार है उसमें करवाई करनी चाहिए जब ये शिक्षा वाग में जब प्राधी लोग जो है जो पेपर लिक ए थे व तो बाहर बार घूम करके बिना जेल गें बेल करा लिये तो हम लोगों सब्का जानकारी है इसा नहीं हो सक्ष्प क्या है नहीं है सबसे कुछ होने वाला नहीं है देश की जंता जानती है जब जब B.J.P. Sattah में आती है तरता पेपर लिक होता है जाना चाहता है कि पड़ान मंत्री क्यों खामोस है कि वे उनको किसी चिंता है कि अध्यक्ष कोन बनेगा सवागा अब में तो हम कुछ पो बोले में नहीं लेकिन पड़ान मंत्री जब से आये हैं बिहार में पूल गिरी गया आप देखेएगा ट्रेन हाद्शा हो गया जब से आये हैं परधान मंतिजी कुछ ना कुछ गड़बर होई रहा है और परधान मंतिजी हर्द मामने में चुपी सा देवे